आपका स्वागत है आज का प्रेरक प्रसंग है जीवन की मुस्कान अगर आप सबको कहानी अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए सुनते हैं आज की कहानी एक फटी धोती और फटी कमीज पहने एक ब्यक्त अपनी 15-16 साल की बेटी के साथ एक बड़े होटल में पहुँचा उन दोनों को कुर्सी पर बैठा देख एक बेटर ने उनके सामने दो गलास साफ ठंडे पानी के रख दिये और पूछा आपके लिए क्या लाना है उस ब्यक में लाँगा इससने बाधा कुरा कर दिया इसके लिए इएक 2 साल लेवाड़े वेटर ने पूछा आपके लिए क्या लाना है उसने कहा मेरे पास एक ही दोरसे का पैसा है पूरी बात सुनकर बेटर मालिक के पास गया और पूरी कहानी बता कर कहा मैं इन दोनों को भरपेट नास्ता कराना चाहता हूँ अभी मेरे पास पैसे नहीं है इसलिए इनके बिल की रकम आप मेरी सेलरी से काट लेना मालिक ने कहा आज हम होटल की तरफ से इन होनहार बेटी की सफलता की पार्टी देंगे होटल वालों ने एक टेवल को अच्छी तरह से सजाया और बहुती सांदार ढंग से सभी उपस्तित ग्राकों के साथ उस गरीब बच्ची की सफलता का जस्ल मनाया मालिक ने उन एक बड़े थेले में तीन डोसे और पूरे मोहले में बाटने के लिए मिठाई होटल मालिक ने तुरंत एक टेवल को अच्छी तरह से सजा दिया यह ख़बर सुनते ही पूरा होटल ग्राकों से भर गया कलेक्टर रूपी वही लड़की होटल में मुस्कराती हुई अपने माता पिता के साथ पहुँची सभी उसके सम्मान को खड़े हो गए होटल के मालिक ने उन्हें गुलदस्ता भेंट किया और आडर के लिए निवेधन किया उस लड़की ने खड़े होकर होटल मालिक और उस वेटर के आगे नतमस्तक होकर कहा मैं वही लड़की हूँ जिसके पिता के पास दूसरा डोसा लेने के पैसे नहीं थे और आप दोनों ने मानवता की सच्ची मिसाल पेस करते हुए मेरे पास होने की खुसी में एक सांदर पार्टी दी थी और मेरे पूरे मोहले के लिए भी मिठाई पैक करके दी थी आज मैं आप दोनों की बदौलत ही कलेक्टर बनी हूँ आप दोनों का ऐसान मैं सदय अब याद रखूँगी आज ये पार्टी मेरी तरफ से है और उपस्ते सभी ग्रहकों एवं पूरे होटल स्टाप का बिल मैं दूंगी कल आप दोनों को सेश्ट नागरिक का सम्मान एक नागरिक मंच पर किया जाएगा इससे हमें ये सिक्षा मिलती है किसी भी गरीव की गरीवी का मजाक बनाने के बजाए उसकी प्रत्वा का उचित सम्मान करें सम्मभ है आपके कारण कोई गुद्री का लाल अपनी मंजिल तक पहुंच जाए ओम सांती